तो भोजपुरी इंडस्ट्री में तो एक नया ही ट्रेंड चल गया भाई। कभी पवन भैया खेसारी भैया का चैट वायरल कर रहे हैं तो अब खेसारी भैया पवन भैया का चैट वायरल कर दिए। ये क्या हो रहा है हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री को, कहाँ जा रहा है हमारा भोजपुरी इंडस्ट्री, इसी बारे में इस वीडियो में पूरा बात करने वाले हैं और, और साथ में आप लोगों को पूरा सबूत भी दिखाने वाला हूं कि आज खेसारी भैया ने Pawan Singh का कौन सा चैट वायरल किया है। बस आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल से नहीं जुड़े होंगे सब्सक्राइब करके जरूर जुड़िएगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज की जानकारी। तो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त विशाल, स्वागत है हमारे चैनल Bhojpuriya Jahan में। आज के इस वीडियो में आप लोगों को बता दूं मेरे भाई की भोजपुरी में अभी अजब अजब ही हरकत हो रहा है। कभी पवन भैया Khesari Lal Yadav का चैटिंग वायरल कर देते हैं तो अब खेसारी भैया भी Pawan Singh का चैटिंग वायरल किए हैं। वैसे आप लोगों को बता दूं कि Pawan Singh का जो चैट वायरल हो रहा है वो शुभांकर मिश्रा का ब्रॉडकास्ट वाला चैट है, जो कि खेसारी भैया को वो बोले थे कि ये क्या तुम चालू कर दिए, ऐसे कुछ लिख के भेजे थे। खैर आप लोगों को पूरी हकीकत पूरी जानकारी आपका भाई इसमें आप लोगों को सबूत के साथ दिखाने वाला है। देखिए Pawan Singh का जो चैट वायरल हो रहा है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें शुभांकर मिश्रा वाला ब्रॉडकास्ट को भेज के Pawan Singh बोलते हैं ये सब क्या कर रहे हो भाई, लोगों को बीच में ये दारू शराब की बातें क्यों, क्या चाहते हो, ऐसा कुछ Pawan Singh लिखते हैं। तो उधर से खेसारी भैया का रिप्लाई आता है, सॉरी भैया थोड़ा मस्ती मजाक में ये सारी चीज हो गई क्योंकि शुभांकर मिश्रा के सवाल के ऐसे थे, इसीलिए थोड़ा सा मस्ती किया भैया ताकि थोड़ा सा न्यूज बने और गाना वाना सब चलता रहे। इस समय स्थिति थोड़ा खराब बा, इसीलिए थोड़ा न्यूज बनावे खातिर बुरा लागल हो तो सॉरी भैया, अब ना होई। तो फिर लिखते हैं Pawan Singh, अब क्या ही बोले, ये सब मत करो बाबू, चलो खुश रहो। तो फिर खेसारी भैया प्रणाम लिखते हैं। ये चैटिंग आप लोगों को बहुत सारे न्यूज चैनलों पर मिल जाएगा। भोजपुरी के जो जो भी यूट्यूबर अभी न्यूज कवर करते हैं उन सभी के चैनल पे आप लोगों को ये चैट मिल जाएगा। लेकिन अब आप लोग को दिखाते हैं कि आज खेसारी भैया ने क्या वायरल कर दिया है मेरे भाई Pawan Singh के बारे में। जी हाँ मेरे दोस्तों, जब Pawan Singh चुनाव लड़ रहे थे तो Khesari Lal Yadav को क्या मैसेज करके बुलाए थे, आप लोग यहाँ पर देखिए। ये चैट बहुत ही तेजी से वायरल हो रहा है। तो पवन भैया खेसारी भैया को लिख के भेजते हैं 27 मई 2024 को, डेट आप लोग देख सकते हैं। यहां पर पवन भैया लिखते हैं कि 29 तारीख के लास्ट प्रचार के दिन बा, तू कब आवत तारा खेसारी बाबू, माहौल अच्छा नइखे लागत, तू आवा कुछ बन जात। मतलब ऐसा कुछ लिखे है कि तू अइबा तो माहौल बन जाई, ऐसा जब पवन भैया लिख के भेजते हैं तो इधर खेसारी भैया का रिप्लाई किया जाता है, ठीक बा भैया हम टाइम निकाल के जरूर आइम। ऐसा लिख के जब खेसारी भैया भेजते हैं तो फिर उधर से पवन भैया का रिप्लाई आता है, लव you मेरा भाई। तो फिर खेसारी भैया प्रणाम वाला इमोजी भेजते हैं जो कि आप लोग देख सकते हैं। तो फिर पवन भैया कंफर्म करने के लिए बोलते हैं कि 29 के हेलीकॉप्टर बुक कर दी ना, तो खेसारी भैया लिखते हैं जी भैया। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ये चैट Khesari Lal Yadav के द्वारा वायरल किया जा रहा है Pawan Singh के बारे में। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि दोनों पक्षों से चैट काफी तेजी से वायरल किया जा रहा है। लेकिन अब आते हैं असली मुद्दे की बात पर जो कि हकीकत है मेरे भाई।
आप लोगों को बता दूं कि ना ही Pawan Singh वाला चैट ओरिजिनल है और ना ही खेसारी भैया वाला चैट ओरिजिनल है, जो कि आप लोगों ने देखा। ये बिल्कुल फेक न्यूज फैलाया जा रहा है मेरे भाई, फेक चैट बनाया जा रहा है। के जानकारी के लिए बता दूं कि आप लोग तो बहुत ध्यान से सुन रहे होंगे, लेकिन आप लोगों को बता दें कि ये जो चैट है वो हमारे द्वारा जनरेट किया गया है, मतलब हम उसको एडिट करके बनाए हैं। इसका सबूत आप लोग यहाँ पर स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं कि कब का ये चैट है और कब क्या क्या लिखा गया है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जैसे इस चैट को मैंने एडिट करके बनाया, वैसे ही Pawan Singh वाले चैट को भी किसी ने एडिट करके बनाया है। और मार्केट में झूठा सा एक खबर फैलाया जा रहा है कि Pawan Singh ने Khesari Lal Yadav का चैट वायरल कर दिया। ये बिल्कुल फेक न्यूज है, इस पर आप लोगों को बिल्कुल ध्यान नहीं देना है। और जो जो भी गधा लोग बोल रहे हैं कि वो चैट ओरिजिनल है, तो उन लोगों को मेरा भी चैट भेज दीजिएगा और बोल दीजिएगा कि देख लो खेसारी भैया भी चैट वायरल कर दिए, क्योंकि जैसे को तैसा जवाब देना बिल्कुल जरूरी है। तो मैं अपने तरफ से पूरी जानकारी बहुत ही अच्छे ढंग से और अपनी तरफ से पूरे मेहनत करके आप लोगों को समझाने का कोशिश किया। अगर आप लोगों को समझ में आया, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हैं। ऐसे ही सच्ची और अच्छी खबरें आपका भाई हमेशा सबूत के साथ आपके लिए लाता रहता है। चलिए अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को पूरा देखने के लिए सभी दोस्तों को दिल से धन्यवाद।